नमस्कार मेरा नाम है अमन बलूनी और आप देख रहे हैं आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि होंडा ग्राजिया कितिनी जादा केपेबल टू वीलर है नॉन गेर सेग्मेंट के अंदर और टू वीलर लेने का सोच रहो तो सिर्फ एक्टिवा की तरफ मत जाओ इस पर भी नजर मारा हो क्योंकि काफी जादा स्पोर्टी लुक्स के साथ ही आती है और काफी तगड़े फीचर्स आपको देती है तो ऐसा क्या है इसके अंदर आज की वीडियो में सारा डिसकस करेंगे और आपको एक एक एनलसिस दे देंगे कि यह लेने लाइक अगर आप यहां पर देखेंगे तो सामने यहां पर आपको होन्डा की बैजिंग मिलती है और जो इसका हैड काफी जादा एरो डैनेमिक डिजाइन इसको दिया गया है अब यहां पर आपको इसकी LED डिया जाती है जो काफी जादा शाप इसको लुक दे रही है और नीचे यहां पर आपको matte finish मिल जाती है साथ में जो piano black treatment है वो भी काफी अच्छा लग रहा है इधर की तरफ आप देख सकते हो यहां पर इसके reflector based indicators दिये गए हैं और जो इसका headlamp setup है वो नीचे की तरफ है जो की reflector based LED के अंदर आता है throw इसका मैं बोलूँगा above average है और यहां पर इ नीचे आपको Honda की बैजिंग मिलती है और सामने वहां पर देख सकते हो fender के ओपर 125 की बैजिंग है अब अगर आपकी नजरेन ऐसेसरीज पर जा रही है तो यह standard नहीं आते गाड़ी के अंदर यह आपको एसेसरीज में लगवाने पड़ेंगे चाए seat cover हो चाई यह हो front में आ काफी जारा अच्छे हैं चाए red treatment बोलूँ चाए black treatment बोलूँ आप यहां पर देख सकते हो pillion के यहां पर footrest आपको दिया गया है दूसरी side में आपको देखने को मिलेगा एक side stand and आपको ladies footrest भीवा देखने को मिल जाएगा double stand भी गाड़ी के अंदर आपको आता है अगर हम इ यहां पर यह mechanism है यह आपको फ्यूलेट खोलने का दियावा है जो कि कुछ इस तरीके से खुलता है तो overall इस तरीके की आपको rare profile की मिलती है अगर हम इसकी instrument cluster की बात करें तो यहां पर आपको totally digital instrument cluster मिलता है लेकिन इसका एक कौन कहा है कि इसकी थोड़ी brightness कम मिलती है brightness की कम है पर आपको speedometer है and tachometer है नीचे जो छोटी सी display है वह sufficiently bright है वहाँ पर आपको अपना time fuel information अपना average and आपको trip की information मिल जाएगी कि किस तरीके से आपकी गाड़ी चल रही है और कितना kilometer चल गई है अब अगर left hand side में हम आएंगे तो यहां पर आपको मिल जाता है high beam low beam का button साथ में आ अच्छा feature है fuel saving के लिए और नीचे की तरफ आपको उसका self button मिल जाता है और अगर नीचे आप आएंगे तो यहां पर complex सा system में जो आजकल हर two wheeler में आ रहा है वो है आपकी गाड़ी lock unlock करने का function and साथ में जो seat को खोलना है उसका function आपको वहाँ दिया गया है अच्छी बात इ इंजन किस तरीका का मिलना है चली उसकी बात करते हैं तो सबसे पहला boot space देख सकते हो यहां पर एकदम जो इतने सालों से चला रहा है Activa का जितना boot space होता है आपको उतना ही यहां पर मिलेगा nothing so special बट जो चीज मिलेगी यह 125cc का Honda का engine मिलेगा जिसके अंदर power figure मिलेगी 8.25 PS क power and 10.3 Newton meter of torque equivalent to Activa 125 तो कोई दिक्कत की बात नहीं है साथी साथ आपको एक और चीज में बता दूं कि इसमें आपको comfort convenience किस तरीका का मिलने वाला है अब देखिए मेरी height 6 feet है 6 feet का बंदा ऐसे यहां पर आराम से बैट रहा है जिसमें पीछे pillion के लिए अच्छी जगा बची कि प्राइस कितनी है इसकी प्राइस रखी गई है 88,500 रुपीज एक शोरूम और कलोर ऑप्शन भी काफी जाद आपको उसमें देखने को मिलेंगे अच्छी चीज क्या मिलती है कि ऐसे sporty looks आपको मिल जाते हैं तो बिलकुल अगर आपको उसके looks पसंद आप जा सकते हो और इ एक सोबर है तो एक स्पोर्टी है सेम गोस फॉर एक्टिवा 125 एं ग्राजिया एक सोबर है तो एक स्पोर्टी है तो आप बिलकुल इसकी तरफ जा सकते हो एक और चीज की तरफ आप जा सकते हो जो नीचे लाल रंगा सब्सक्राइब बटन है उसको दबाईए also follow us on Facebook और Instagram ज झाल